बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आज हमने डिस्कस करना है, यह है factors affecting on diffusion current. इससे प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर हमने Polarography की कंस्ट्रक्शन, वर्किंग, Polarogram किस तरह का होता है, वो हमें क्या इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा होता है, एक इल्कोविक इक्वेशन है उसको डिस्कस कर चुके हैं। तो आज जो बात हमने करनी है factors affecting on diffusion current, कि हमारे पास जो diffusion करंट पैदा हो रहा होता है, देखो diffusion करंट क्या होता है, जिससे आप ग्राफ बनाते हैं ना, ग्राफ आप बना रहे होते हैं वोल्टेज के दरमियान में और करंट के दरमियान में। आपका ग्राफ कुछ इस तरह का होता है, इस तरह का सडनली करंट बढ़ता है फिर आगे जाके सेम हो जाता है। अब यहाँ से लेके यहाँ तक का जो करंट होता है ना, इसको हम नाम दे रहे होते हैं डिफ्यूजन I D का नाम दे रहे होते हैं, diffusion करंट। तो मेन जो हमारे पास फैक्टर्स हैं वो चार या पांच फैक्टर्स हैं जो कि diffusion करंट इस करंट पे इफेक्ट कर देते हैं। मतलब अगर वो फैक्टर चेंज होंगे तो diffusion करंट चेंज हो जाएगा। क्या होगा, अगर वो फैक्टर चेंज होते हैं तो diffusion करंट चेंज हो जाएगा। इसमें जो सबसे टॉप के ऊपर है वो है कंसंट्रेशन। पहला जो फैक्टर है वो है कॉन्सेंट्रेशन। अब इसके मुताबिक क्या है, एक आपने इल्कोविक इक्वेशन पढ़ी होगी प्रीवियस लेक्चर के अंदर, हमने लास्ट में एक सिंपल सी फॉर्म निकाली थी। वो सिंपल सी फॉर्म क्या थी कि diffusion current I D is equal to K C. यहाँ पे I D है, I D diffusion current है, क्या है हमारे पास diffusion करंट। इसके बाद सी है कंसंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन, और के हमारे पास कांस्टेंट, के क्या हमारे पास कांस्टेंट है। अब इसी से आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि diffusion करंट कंसंट्रेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। क्या होता है, diffusion करंट कंसंट्रेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। जितनी ज़्यादा कंसंट्रेशन एनालाइट आयन की होगी उतना ज़्यादा diffusion करंट बनेगा। यही बात हमने यहाँ पर लिखनी है, diffusion current is directly proportional to diffusion current. जो diffusion करंट है वो क्या होता है, is directly proportional, is directly proportional to, directly proportional to the concentration of, to the concentration, concentration of analyte, analyte ion. Analyte ion की कंसंट्रेशन का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। बस ये सिंपल सी बात याद रखनी है, जितनी ज़्यादा कंसंट्रेशन होगी उतना ज़्यादा diffusion करंट होगा। इसके बाद सेकंड नंबर पर चीज़ आती है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये है टेम्परेचर। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है ये, क्या है हमारे पास टेम्परेचर। देखो टेम्परेचर चेंज करने से होता क्या है, पहले नंबर पे तो आपने जो इलेक्ट्रोलाइट लिया हुआ है, देखो इस तरह का हमारे पास हम एक्सपेरिमेंट जब कर रहे होते हैं, ये हमारे पास सोल्यूशन है, यहाँ पे हमने मरकरी इलेक्ट्रोड लगाया होता है इस तरह का, यहाँ से मरकरी नीचे ऐसा ऐसा गिरता है ड्रॉप की फॉर्म में, और ये कैपरी होती है, बिल्कुल बारीक सुराख वाली कैपरी होती है जिसमें के अंदर से आता है और ड्रॉप यहाँ पे बन के ऐसा ऐसा नीचे की तरफ गिर रहे होते हैं। अब खुद सोचो जब टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो ये मरकरी, मरकरी क्योंकि लिक्विड फॉर्म में होती है, एच जी की फ्लूइडिटी पे क्या फ़र्क पड़ेगा। पहले नंबर पे कम टेम्परेचर पे इसकी विस्कोसिटी ज़्यादा होती है। विस्कोसिटी क्या होता है? गाढ़ेपन को क्या होता है? विस्कोसिटी ज़्यादा होती है, विस्कोसिटी। अब जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाते हैं, टेम्परेचर बढ़ाने से किसी भी चीज़ की विस्कोसिटी क्या हो जाती है? कम। विस्कोसिटी कम का मतलब होता है कि वो चीज़ पतली हो जाती है। वो चीज़ क्या हो जाती है? पतली। जैसे ही पतली होगी यहाँ से इसका गुजरना आसान हो जाएगा, जिसकी वजह से रेट ऑफ फ्लो आपका डिस्टर्ब हो जाएगा। और आपने इल्कोविक इक्वेशन पढ़ी हुई है। इल्कोविक इक्वेशन क्या कहती है? I D is equal to seven zero six N D one by two M two by three T one by six और सी। देखो ये हमारे पास है टाइम और ये है rate of flow of mass. अब जैसे ही इसकी विस्कोसिटी कम होगी, इसमें से ये गुजरना आसानी आसानी से गुजरना शुरू होगी। सिंपल सी बात बताता हूँ आपको, आप स्ट्रा लो, स्ट्रा के अंदर से ना पहले नंबर पर पानी गुजारो, पानी आसानी से स्ट्रा के अंदर से गुजर जाएगा। क्या करो, इसके ऊपर कोई चीज़ लगा के ना इस तरह यहाँ से पानी डालोगे, पानी आसानी से गुजर जाता है। लेकिन अगर इसी में ही शहद डाल दिया जाए तो क्या होगा, पानी का फ्लो कम हो जाएगा। अब जिसकी विस्कोसिटी की वजह से हमारा फ्लो रेट कम, सॉरी विस्कोसिटी की वजह से फ्लो रेट डिस्टर्ब हो रहा था, जिसकी वजह से हमारे पास सारे के सारे पोलरोग्राफिक टेक्निक में डिफ्यूजन करंट जो पैदा हो रहा होता है वो भी असरअंदाज हो रहा होता है। अब यहाँ पे देख लो, जैसे ही फ्लो रेट, ये टी क्या है हमारे पास, time to flow of a liquid या लिक्विड मरकरी, जैसे ये वाली चीज़ कम होगी तो आईडी भी कम हो जाएगा, डिफ्यूजन करंट भी कम हो जाएगा। इसे हम कोशिश कर रहे होते हैं कि आपका पूरे का पूरा एक्सपेरिमेंट एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे हो। वो कांस्टेंट टेम्परेचर हम 25 डिग्री सेंटीग्रेड रख रहे होते हैं। सही, यही बात हम यहाँ पे लिखेंगे, temperature effect, temperature effect the, किस चीज़ को इफेक्ट कर रहा था, effect the viscosity, viscosity of H G. H G या मरकरी की विस्कोसिटी को इफेक्ट कर रहा होता है। So when temperature increase, when temperature increase, जब टेम्परेचर बढ़ाया जाता है, द विस्कोसिटी, जो विस्कोसिटी होती है, विस्कोसिटी viscosity decrease, जो गाढ़ापन होता है ना विस्कोसिटी, वो डिक्रीज हो जाती है। जब विस्कोसिटी डिक्रीज होगी तो हमारे पास रेट ऑफ फ्लो कम या ज़्यादा हो जाएगा। विस्कोसिटी डिक्रीज होने से वैसे रेट ऑफ फ्लो बढ़ जाता है, ज़्यादा तेज़ी से इस, ये जो हमारे पास कैपिलरी है इसमें से गुजरना शुरू होता है। Due to decrease in viscosity, due to decrease in viscosity, viscosity कम होने से rate of flow, rate of flow जो फ्लो का रेट होता है इंक्रीज, ये बढ़ जाता है। And ID disturb, ID diffusion current है, आईडी चेंज, ये हमारे पास चेंज हो जाता है। इसे हम कोशिश कर रहे होते हैं कि पूरे का पूरा एक्सपेरिमेंट कांस्टेंट टेम्परेचर पे हो। कांस्टेंट टेम्परेचर क्या है, seven, twenty five degree centigrade. The whole experiment, पूरे का पूरा experiment, the whole experiment is performed, is performed, performed at constant temperature, at constant temperature. एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे किया जाता है। वो कांस्टेंट टेम्परेचर कौन सा है? यूजुअली जो हम रख रहे थे वो ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड, जिसको हम रूम टेम्परेचर भी कहते हैं, जिसको हम क्या नाम दे रहे होते हैं, रूम टेम्परेचर भी कह रहे होते हैं। अच्छा याद रखिएगा, एक डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ाने से या कम करने से 2.5%, यानी कि हमारे पास 2.5% इसकी जो diffusion करंट होता है उसके ऊपर असरअंदाज हो रहा होता है। क्या हो रहा है? डिफ्यूजन करंट पे असरअंदाज हो रहा होता है। भाई सिंपल सी बात याद रखिएगा। इसके बाद बच्चे जो नेक्स्ट हमारे पास सिंपल बात याद रखो, कंसंट्रेशन बढ़ाने से डिफ्यूजन करंट बढ़ता है, टेम्परेचर के बढ़ाने से हमारे पास विस्कोसिटी कम हो जाती है, फ्लो रेट ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से आसानी के साथ फ्लो रेट ज़्यादा होने का मकसद क्या है कि जो आपका ड्रॉप बनेगा, ये देखो ये ड्रॉप बन रहा है, ये जल्दी से बन के नीचे की तरफ गिर जाए, यानी कि ड्रॉप का जो असल टाइम है वो कम हो जाएगा। जैसे ड्रॉप का टाइम कम होगा तो हमारे पास डिफ्यूजन करंट यहाँ पे कम हो जाता है। और इसके बाद हमारे पास लाइफ नेक्स्ट आ जाता है life time of mercury drop. Next है life time of mercury drop. देखो life time of mercury drop से क्या मुराद है, ये देखो ये हमारे पास मरकरी इलेक्ट्रोड है, ये कैपिलरी आ गई। इसके बाद यहाँ पे देखो ऐसा ऐसा ड्रॉप बनना शुरू होता है, फिर ऐसा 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 बड़ा होता रहता है। जब बनना शुरू हुआ और एक वक्त आएगा ये नीचे गिर जाएगा, एक वक्त आएगा ये नीचे गिर जाएगा। अब ड्रॉप को शुरू से लेकर बनने में और नीचे गिरने में कितना वक्त लगा है, इसको नाम दे रहे होते हैं लाइफ टाइम। इसको क्या नाम दे रहे होते हैं? लाइफ टाइम का नाम दे रहे होते हैं। ये सिंपल सी बात आपने याद रखनी। लाइफ टाइम क्या होता है कि जब मरकरी का ड्रॉप बनता है उसको स्टार्ट से लेके लास्ट तक टोटल टाइम कितना लगता है, इसको हम क्या नाम देते हैं? Life time of drop.
अब खुद सोचो, अगर ड्रॉप बहुत जल्दी यानी कि लाइफ टाइम बहुत कम है तो क्या होगा, ड्रॉप जल्दी जल्दी बनेगा, ये ड्रॉप जल्दी जल्दी बन के नीचे गिर जाया करेगा, जिसकी वजह से इसके ऊपर जो एनालाइट की कंसंट्रेशन आके जुड़नी होती है वो इतनी स्पीड से नहीं आके जुड़ रही होती, जिसकी वजह से हमारे पास डिफ्यूजन करंट कम हो जाता है। यानी कि लाइफ टाइम कम करने से डिफ्यूजन करंट क्या हो जाता है, कम हो जाता है। ये आप इस इक्वेशन से भी देख सकते हो, डिफ्यूजन करंट और जो life time of mercury drop है इसके दरमियान डायरेक्ट का रिलेशनशिप है। मतलब जितना लाइफ टाइम मरकरी ड्रॉप का ज़्यादा होगा उतना डिफ्यूजन करंट ज़्यादा होगा, जितना लाइफ टाइम मरकरी ड्रॉप का कम होगा उतना डिफ्यूजन करंट भी कम होगा। इस इक्वेशन से भी आप देख सकते हो। तो यही बात हम लिखेंगे, when life time, life time of H G drop, H G drop is smaller, जब ये छोटा था is smaller then, तो फिर होता है क्या, स्मॉलर, जब लाइफ टाइम यानी जल्दी से बना गिर गया, then small amount of analyte ion, small amount of analyte ion deposit, analyte deposit, तो इसके ऊपर बहुत कम मिकदार में एनालाइट आयन डेपोजिट होंगे, और जिसकी वजह से हमारे पास जो करंट, डिफ्यूजन करंट पैदा होता है वो भी स्मॉल होता है। And small diffusion current is produce, and small diffusion current is produce, diffusion current is produce, current is produced. बस ये सिंपल सी बात याद रखिए, मतलब यहाँ पे भी डायरेक्ट रिलेशनशिप है, यानी कि जितना मरकरी ड्रॉप का टाइम, लाइफ टाइम ज़्यादा होगा उतना ही डिफ्यूजन करंट ज़्यादा होगा। ये सिंपल सी बात आपने याद रखनी है। अच्छा, इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट चीज़ आ जाती है, वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है कैपिलरी कांस्टेंट। लास्ट वाली चीज़ क्या है, कैपिलरी कांस्टेंट। अब कैपिलरी कांस्टेंट से क्या मुराद, देखो दो चीज़ें हमारे पास इल्कोविक इक्वेशन के अंदर ऐसी हैं जिसको हम कैपिलरी कांस्टेंट का नाम दे रहे होते हैं। उसमें से एक ये वाला है मैस और सेकंड नंबर पे टाइम है। तो ये क्या है हमारे पास, मैस और टाइम कैपिलरी कांस्टेंट के ला रहे होते हैं। मैस क्या है जी, two by three, raise to power two by three, and time one by six is called, is called capillary constant. ये क्या हमारे पास कैपिलरी कांस्टेंट है। अब ये कैपिलरी कांस्टेंट है क्या, मेन चीज़ ये आ जाती है, एम क्या है और टी वन बाई सिक्स क्या है। सबसे पहले बात कर लेते हैं एम की। एम यहाँ पे होता है हमारे पास, इसको लाजमी याद रखिएगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये है rate of mass flow of, ये क्या है, rate of mass flow of, mass flow of H G in capillary, H G in capillary, और इसको हम अमूमन मेजर कर रहे होते हैं cent milligram per second, milligram per second. देखो हमारे पास ये मरकरी इलेक्ट्रोड है, इसके अंदर जो ड्रॉप बन रहा है ये एक सेकंड में कितने मिलीग्राम इस कैपिलरी में से गुजरता है, यानी जो मरकरी है एक सेकंड में, एक सेकंड में कितने मिलीग्राम गुजरती है, इसको हम नाम देते हैं rate of mass flow of mercury. सही है, rate of mass flow of mercury इस कैपिलरी के अंदर से एक सेकंड में, दोबारा फिर क्या, एक सेकंड में जितने ग्राम गुजरेगी वो हमारे पास कहलाता है एम। इसके बाद सेकंड नंबर पर मैंने लिखा जी टी, टी क्या है, life time of mercury drop in second, life time of mercury drop, H G drop in second, in second. अब यहाँ पे इल्कोविक इक्वेशन में चेक कर लो, जो डिफ्यूजन करंट है वो हमारे पास एम और टी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। यहाँ पे अगर गौर करोगे आईडी जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एम के, मतलब जितना ज़्यादा rate of mass flow of H G होगा उतना ज़्यादा ही डिफ्यूजन करंट यहाँ पे पैदा होगा। इसके बाद सेकंड नंबर पे टाइम के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, आईडी जो है ये time, life time of mercury drop के भी डायरेक्टली, मतलब जितनी देर आपका मरकरी, मरकरी ड्रॉप ज़्यादा देर लगाएगा उतना ज़्यादा ही डिफ्यूजन करंट पैदा होगा। तो ये दो चीज़ें आपने याद रखनी है। और इसको हम क्या नाम दे रहे थे, एम और टी को कैपिलरी कांस्टेंट। वो ये हमने ली कहाँ से है, इल्कोविक इक्वेशन, ये हमारे पास इल्कोविक इक्वेशन है, इसको याद रख लोगे ना आपको मैक्सिमम चीज़ें यहाँ पे कवर हो जाती हैं। देखो हमने तो तीन चीज़ें यहीं से एक्सप्लेन की हैं। पहले नंबर पे हमने बात की है कंसंट्रेशन के हवाले से। देखो आईडी कंसंट्रेशन का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, आईडी टाइम का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है जो कि यहाँ पे ड्रॉप बन रहा होता है, आईडी मैस का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, एक सेकंड में कितना मरकरी का मैस यहाँ से फ्लो करता है। सही है, सिर्फ एक चीज़ जो कि आपको याद रखनी पड़ेगी वो है टेम्परेचर। टेम्परेचर को चेंज करने से हमारे पास क्या होता है, विस्कोसिटी में तब्दीली आती है। भैया सिंपल सी बात याद रखिए, ये था जी हमारे पास factor affecting on diffusion current. यही हमारे पास आज के लेक्चर में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। इसका एक स्क्रीनशॉट लाजमी ले लीजिएगा।